जय सिया राम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल Laddu Gopal के भक्त में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि राम नवमी का जो पूजन है वो बहुत ही सरल विधि से आप अपने घर पर ही किस प्रकार से कर सकते हैं। प्रभु श्री राम की पूजा घर घर में होनी चाहिए, उनके कारण ही हमारा जो है अस्तित्व है, हमारा जो है नाम है। तो जहाँ पर भी आप जो है प्रभु श्री राम की पूजा करने की सोच रहे हैं, वहाँ उस स्थान पर सबसे पहले गंगा जल छिड़क कर उसे पवित्र करते हुए आप एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। मैंने यहाँ पर जो है चंदन से और रोली से जो है स्वास्तिक बनाया है। आप चाहें तो केवल रोली से ही बना सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ एक चौंकी लगाई है, उस पर वस्त्र बिछाया है मैंने। आप चाहें तो पीले रंग का भी वस्त्र बिछा सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास लाल रंग का ही वस्त्र था तो मैंने यहाँ पर लाल रंग का आसन दिया है। और उसके बाद जो है मैं यहाँ पर अक्षत का आसन देते हुए प्रभु श्री राम को, गणपति महाराज को और एक लोटा जल भी ज़रूर रखूँगी। जो हम प्रभु श्री राम का यहाँ पर चित्र लेंगे वे इस प्रकार से होना चाहिए कि उसमें हनुमान जी ज़रूर से हों, क्योंकि बिना हनुमान जी के प्रभु श्री राम अपनी पूजा स्वीकार नहीं करते हैं। तो हमें हनुमान जी को जो है ज़रूर से विराजित करना चाहिए, उनकी पूजा ज़रूर करनी चाहिए। आज के दिन हनुमान चालीसा का पाठ भी ज़रूर से करना चाहिए। अक्षत का आसन देते हुए ही मैंने गणेश जी को और एक लोटा जल भी रख लिया है। और ये जो है वस्त्र रूपी कलावा है जिस पर मैं इत्र लगा रही हूँ, और यही वस्त्र रूपी कलावा जो है हम गणपति महाराज को और प्रभु श्री राम का जो हमने यहाँ चित्र रखा है उन दोनों को समर्पित कर देंगे। और इसके बाद जो है हम एक पीले रंग की चुनरी लेंगे, क्योंकि प्रभु श्री राम को और माता सीता को दोनों को ही पीले रंग के वस्त्र अति प्रिय हैं। तो हम एक पीले रंग की जो है चुनरी लेंगे और वो भी यहाँ पर समर्पित कर देंगे। क्योंकि ये रामनवमी का उपलक्ष्य है तो ऐसे में यदि आप श्रृंगार समर्पित ना भी करें तो केवल चुनरी ही समर्पित करें तो भी आपका चल सकता है। तो इसके बाद जो है हम गणेश जी को पुष्प समर्पित करेंगे, माँ सीता को लाल रंग के पुष्प समर्पित करेंगे और प्रभु श्री राम को एक फूलों की माला यहाँ पर भेंट करेंगे। उसके बाद जो है हमने लोटे को एक प्लेट से ढक दिया है, उस पर कुछ अक्षत रखे हैं, एक दीप रखा है। भोग के लिए हमने यहाँ कुछ फल रखे हैं। चौकी के बीचों बीच भी हम एक दीप रखेंगे, कुछ मेवे का भोग भी हम यहाँ पर ज़रूर से लगाएंगे। क्योंकि रामनवमी का उपलक्ष्य है, ऐसे में दीपदान जो है वह बहुत ही ज़रूरी है। आप कितनी भी संख्या में दीपदान कर सकते हैं, पाँच, सात, नौ, ग्यारह या उससे भी अधिक। इसके बाद जो है हम सबको तिलक लगा लेंगे। प्रभु श्री राम की तस्वीर में जो कोई भी है, प्रभु श्री राम के जितने भी परिवार के सदस्य हैं, यहाँ तक कि सूर्य नारायण, सबको हम तिलक लगा लेंगे। उसके बाद जो है हम यहाँ पर दीपक को भी तिलक लगा लेंगे। और हमने जो यहाँ अपने दीपक लिए हैं, मैंने यहाँ पांच दीपक लिए हैं, तो उन सबको भी हम तिलक लगा लेंगे। यहाँ पर मैं रोली से तिलक लगा रही हूँ, उसके बाद मैं चंदन से तिलक लगाऊंगी। और जो मैंने यहाँ मिट्टी के दिए लिए हैं इन्हें मैं तिलक की सहायता से ही सजा लूँगी। अभी क्योंकि फलाहार चल रहा है तो इसलिए मैंने मिष्ठान में जो है यहाँ पर फलाहार लड्डू ही रखे हैं और प्रभु श्री राम को दूध का भोग जो है वो हम ज़रूर से लगाएंगे।
इसके बाद जो है मैंने सारे दीपक यहाँ प्रज्वलित कर लिए हैं। आप चाहें तो ये सब दीपक जो हैं इनका दीपदान आप किसी मंदिर में जाकर, राम मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चौकी की स्थापना करी है, मैं यहीं पर पूजा कर रही हूँ, तो इसीलिए मैं यहीं पर जो है दीपदान कर रही हूँ। तो इस प्रकार से जो है हम दीपदान करेंगे और इसके बाद हम प्रभु श्री राम की आरती गाएंगे। तो सबसे पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, फिर हम हनुमान जी की आरती करेंगे और उसके बाद हम राम जी की आरती करेंगे। तो हनुमान जी की पूजा जो है वो अनिवार्य है, इसके बिना प्रभु श्री राम अपनी पूजा स्वीकार नहीं करते हैं। और आपने जो भी भोग यहाँ समर्पित किया है उन सब पर तुलसी का पत्र ज़रूर से अर्पित करें, क्योंकि बिना तुलसी के प्रभु श्री राम और हनुमान जी दोनों ही भोग स्वीकार नहीं करते हैं। अब इसके बाद जो है आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ एक रुद्राक्ष की माला है, मैं इस पर राम नाम का ही जाप करूँगी। बहुत लोग आज के दिन रामायण का भी पाठ करते हैं, रामचरितमानस का भी पाठ करते हैं, तो आप अपने समय और सामर्थ्य अनुसार जो है कोई भी पाठ कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि रामनवमी की ये सरल पूजा विधि आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। और इसके साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए जय श्री राम।